बॉलेवुट में ऐसे कई सितारे हैं जिनके पार्टनर अलग रिलीजिन के हैं। इनमें पृती जिन्टा, उर्मिला मातोंकर, करीना और असिन जैसी कई अक्टरस के नाम है। पृती जिन्टा ने अमेरिकन सिटिजन जीन गुड़नफ से शादी की। चीन लॉस एंजलेस में रहती हैं और पनांशिल एनलेस्ट हैं। महराश्ट्रिन फामली में जन्मी उर्मिला ने कश्मीरी मुस्लिम और बिजनसमैन मुसीन अक्तर मीर से शादी की थी। मुस्लिम परिवार में जन्मी नर्किस फातिमा राशिद ने हिंदू अक्टर सुनिल से शादी की थी। दोनों का अफैर 1957 की सुपर हेट फिल्म मदर इंडिया के सेट पर शुरू हुआ था। दिलचस्प बात ये है कि इस फिल्म में नर्किस ने सुनिल की मा का किरदार निभाया था। एक्टरिस शर्मिला टैगोर ने भारती क्रुकेट टीम के पूर्व कप्तान मुस्लिम धर्म के मनसूर अली खान पटादी से शादी की। मनसूर को पटादी के नवाद के रूप में भी जाना जाता है। आमिता सिंग्ज सिख धर्म से बिलॉंग करती हैं लेकिन उन्होंने सैफ अली खान से शादी की थी हाला की अब दोनों का तलाग हो चुका है। करिना कपूर ने भी मुस्लिन धर्म से बिलॉंग करने वाले सैफ अली खान से शादी कर ली, शादी से पहले करिना पाथ चाल तक सैफ के साथ लिव इन रिलेशन्चिप में रह चुकी है जनेलिया टिसूजा मुंबई के बेस्ट क्रिस्टियन फामली से बिलॉंग करती हैं लेकिन उन्होंने 2012 में रितेश देश मुख से शादी की जो हिंदू है कैथोलिक असन ने भी हिंदू धर्म से बिलॉंग करने वाले राहुल शर्मा से शादी की, ये शादी पहले कैथोलिक रस्म रिवाज से हुई और फिर हिंदू रीती रिवाजों से आईशा ताक्या गुजराती हिंदू फैमली से बिलॉंग करती है उन्होंने मुस्लिम पॉलिटीशियन अबू आजमी के बेटे फरहान आजमी से शादी कर ली हिंदू परिवार में जनमी टीवी एक्रिस मिनी माथुर ने बचरंगी भाईजान और फैंटम जैसी फिल्मों के डिरेक्टर कबीर खान से शादी की है